दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Newsclick के कार्यक्रम hafte ki baat के साथ मैं urmilesh. आज हमारी पहली खबर दिवाली के मौके पर हमारे देश के प्रधानमंत्री के दौरों को लेकर है। अगर आप दिवाली के पहले और आसपास प्रधानमंत्री के दौरों को देखिए तो उन्होंने एक तरफ kashmir के नौशेरा सेक्टर में जाकर के सेना के बीच, सैनिकों के बीच उन्होंने दिवाली मनाई, भाषण भी दिया, सेना की वर्दी भी पहनी, बिल्कुल सेना की वर्दी में, और एक खास ढंग का जो कैप जो सेना के अधिकारियों की होती है उस तरह की कैप में उनका एक जगमगाता हुआ चित्र पूरे देश के टेलीविजन चैनलों पर दिखाया गया। काफी जबरदस्त कवरेज हुआ उस पूरे के पूरे उनके कार्यक्रम का। नौशेरा पाकिस्तान की सरहद से सटा हुआ जम्मू kashmir का हिस्सा है हमारे देश का, और काफ़ी समय तक एक जमाना था जहां वहाँ खूब गोलाबारी होती रहती थी। मैं स्वयं नौशेरा जा चुका हूँ एक रिपोर्टर के तौर पे, जब मैं जम्मू kashmir कवर करता था अपने अखबार के लिए, उन दिनों जब मैं एक हिंदी के अखबार में काम करता था। तो नौशेरा सरहद का एक बहुत सेंसिटिव सेक्टर है जहाँ पर सेना की हमारी टुकड़ियाँ रहती हैं और वहाँ घुसपैठ के मामले भी बहुत आते रहते हैं। तो देखिए, इस बार प्रधानमंत्री modi वहाँ पहुंचकर उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक की बात की, बहुत सारी और सारी बातें की, लेकिन अरुणाचल में जो विवाद अभी चल रहा है उस पर उन्होंने कोई बात नहीं की। बहुत सारी इसकी आलोचना भी हुई है, बहुत सारा सोशल मीडिया पर अगर आप देखिए, ट्विटर पर देखिए, फेसबुक पर देखिए, तो उस पर बहुत सारी टिप्पणियां आ रही हैं। लेकिन हम उसको आ, उस पर बात करने के बजाय हम आपको बताना चाहेंगे कि एक तरफ तो उन्होंने सरहद पर सैनिकों के साथ जाकर शौर्य प्रदर्शन या एक शौर्य के प्रतीक को उन्होंने एक तरह से पुनर्जीवित किया। जैसे लगता है कि जो भारत का एक निर्वाचित जो नेता है वो किस तरह सैनिकों के बीच जाकर के और वहां पर बात करता है, उसके साथ हिस्सेदारी निभाता है वगैरह। और ये प्रधानमंत्री हर साल दिवाली के मौके पर करते हैं जब से उनकी सरकार आई है। लेकिन इस बार प्रधानमंत्री ने यह भी एक काम किया कि फौरन वो kedarnath गए और kedarnath में, उत्तराखंड में kedarnath धाम, वहां अक्सर वो जाते रहते हैं, बीच-बीच में और एक बार गए थे, और उस बार जब गए तो वहां उन्होंने तपस्या भी की। एक गुफा उनके लिए स्पेशली क्रिएट की गई थी और उस गुफा में जाकर के उन्होंने तपस्या की। वो चित्र पूरी दुनिया में सामने गए आए। इसके अलावा इस बार जब वो गए तो उन्होंने न केवल kedarnath मंदिर के गर्भगृह में जाकर पूजा की और गर्भगृह में पूजा करते हुए पूरे दुनिया को दिखाया भी गया, यानी लाइव टेलीकास्ट जो है एक तरह से पूजा का प्रसारित हुआ, यानी गर्भगृह में भी कैमरा पहुँच गया। लेकिन इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने एक और काम किया कि वहाँ शंकराचार्य के का एक मूर्ति बनी है, उसका भी उन्होंने एक तरह से लोकार्पण किया और कुल मिलाकर kedarnath के साथ ही शंकराचार्य भी वहाँ पर विराजमान अब हो गए हैं। हमारा बस ये कहना है कि ये uttar pradesh और उत्तराखंड के चुनाव के ऐन पहले, यानी अभी तो काफी कई महीने चुनाव है, लेकिन तैयारी शुरू हो गई है, कैंपेन एक तरह से शुरू हो गया है, सारे के सारे नेता चुनावी मूड में आ गए हैं। तो प्रधानमंत्री जी का एक तरफ सैनिकों के बीच जाना और दूसरी तरफ धर्म का झंडा उठाना, दोनों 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 एक मिली-जुली जो तस्वीर है, मैं समझता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी अपने चुनाव एजेंडे में इसको काफी प्रमुखता से हमेशा सामने रखती है। और एक तरफ वो वीरता को, एक तरह से वो शौर्य प्रदर्शन को, एक तरह से वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान के जो का जो टकराव है, जो सरहद का टकराव है, उसको वो आमतौर पे भुनाती रहती है। आमतौर पे कभी सर्जिकल स्ट्राइक की बात, कभी किसी तरह की बात, इन तमाम तरह की चीजों का वो चुनावी इस्तेमाल करती है और इसमें कोई संकोच नहीं करती है, कोई उसमें शर्माने की बात नहीं है। कई बार तो ऐसा भी होता है कि जब चुनाव नजदीक आते हैं तो कोई ऐसी घटना सामने आ जाती है और उस घटना का उपयोग या प्रयोग या इस्तेमाल करने से भी BJP के नेता पीछे नहीं हटते। तो ये दो घटनाएँ बहुत सिंबॉलिक हैं इस दिवाली के मौके पर, खासकर जब uttar pradesh और उत्तराखंड के चुनाव की तैयारी बहुत तेज गति से शुरू कर दी गई है। तो एक तो ये एक बड़ी दिलचस्प बात मुझे नजर आई। दूसरी दोस्तों, विपक्ष की जो सबसे बड़ी पार्टी है कांग्रेस पार्टी, उसको लेकर मुझे एक खबर पर टिप्पणी करनी है। अब navjot singh siddhu साहब, जिन्होंने प्रदेश कांग्रेस जो पंजाब की है उसके अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन अब उन्होंने कहा कि इस्तीफा उन्होंने वापस ले लिया है, यानी कांग्रेस आलाकमान ने उनके इस्तीफे को मंजूर नहीं किया, इसका मतलब। और अब सिद्धू साहब ने इस्तीफा देने से पहले जो मुद्दे उठाए थे और अपने इस्तीफे में जो मुद्दे उठाए थे, उन दोनों मुद्दों को उठा रहे हैं वो एडवोकेट जनरल और डीजीपी की नियुक्ति के खिलाफ। और वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने पद तो संभाल लिया, लेकिन कांग्रेस की सरकार जो प्रदेश में है, Charanjit singh channi जिसके मुख्यमंत्री हैं, उस सरकार पर हमला कर रहे हैं कि ये दोनों को आप हटाइए वरना हम फंक्शन नहीं करेंगे, यानी हम काम नहीं करेंगे, यानी पद संभाल लिया लेकिन हम कांग्रेस भवन जाकर काम नहीं करेंगे।
इसका मतलब यह भी होता है कि मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जो हैं, चुनाव के लिए, पंजाब में भी चुनाव होने वाला है, तो चुनाव के लिए कोई कोऑर्डिनेशन आपस में नहीं रहेगा। तो आखिर ये कैसी पार्टी है कि अपनी ही सरकार को हराने पर आमादा है? navjot singh siddhu सारा का सारा हमला विपक्ष पर करने के बजाय अपनी ही सरकार पर कर रहे हैं। अभी शिरोमणि अकाली दल ने चंडीगढ़ में प्रदर्शन भी किया है Charanjit singh channi की सरकार के खिलाफ कि केंद्र ने टैक्स जो है वापस किए हैं तेल और डीजल और पेट्रोल पर से, तो आप भी कीजिए, यानी राज्य भी करे थोड़ा, जिससे कि और सस्ता हो जाए। वाजिब बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, विपक्ष को करना चाहिए ये काम। गनीमत यह है कि navjot singh siddhu ने प्रदर्शन अब तक अपनी सरकार के खिलाफ इस मुद्दे पर नहीं किया। अभी उनका केवल निशाना एडवोकेट जनरल हैं और डीजीपी हैं। इन दो अफसरों को वो चाहते हैं कि फौरन हटाया जाए। अब ये बेअदबी, बेअदबी का जो मामला पंजाब में चला रहा है कई सालों से, ये उससे जुड़ा हुआ मामला है, क्योंकि एडवोकेट जनरल एक ऐसे पुलिस अधिकार, अधिकारी के वकील हैं उस केस में जिन पर बेअदबी करने वाले लोगों को बचाने का आरोप लगा था। अब सवाल इस बात का है कि क्या कांग्रेस पार्टी का जो केंद्रीय नेतृत्व है, क्या उसने इस बात को समझा नहीं कि अगर navjot singh siddhu साहब की वापसी फिर हो रही है कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में, तो वो अपनी सरकार के खिलाफ किस तरह से एक, एक बहुत बड़ी समस्या बन जाएँगे, सरकार पर बर्डन बन जाएँगे और जिताने के बजाय सरकार को हराने में लगेंगे। तो ये कांग्रेस का कौन सा खेल है, कौन सा सियासी तिकड़म है या कौन सी राजनीतिक समझ है केंद्रीय नेतृत्व की कि वो सिद्धू को हटाना ही नहीं चाहती और Charanjit singh channi को बनाकर वो अपनी पीठ भी थपथपाती है कि उन्होंने एक समझदार, पढ़े लिखे, बहुत ही विवेकशील दलित नेता को मुख्यमंत्री बना दिया। तो क्या दलित नेता को मुख्यमंत्री बनाना ही काफी है या उसको काम करते रहने की छूट देना भी? आपने मुख्यमंत्री तो बना दिया, लेकिन उन पर बंदिश, उन पर अंकुश, उनके ऊपर आपने थोप दिया एक ऐसा प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जो उनको काम ही नहीं करने दे रहा है और एक परमानेंट अपोजिशन पार्टी के अंदर ही बना हुआ है।
ये कांग्रेस पार्टी के साथ हमेशा ऐसा अक्सर होता रहा है। हमेशा अगर शब्द का इस्तेमाल हम न करें तो भी अक्सर होता रहा है। जब कभी वो किसी प्रदेश में किसी दलित नेता को या किसी पिछड़े नेता को, किसी ट्राइबल नेता को बड़ा ओहदा देती है, जब कभी, तो वो उसके पर कतरने में लगी रहती है, उसके ऊपर अंकुश लगाने में लगी रहती है, उसको फ्री हैंड कभी नहीं देती, जैसा कि वो अन्य लोगों को, अन्य नेताओं को अपने देती थी या देती रही है। मैं इसके अनेक उदाहरण आपको दे सकता हूं, बिहार से, uttar pradesh से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, यहां तक कि कर्नाटक से। अब आप पंजाब बिल्कुल सामने है कि Charanjit singh channi जैसा एक पढ़ा लिखा दलित नेता मुख्यमंत्री बना, लेकिन कांग्रेस उसको परवाह नहीं इस बात की है कि कैसे उनके मुख्यमंत्री को फेल किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के जो क्रिटिक कहते हैं कि कांग्रेस जो उनके क्रिटिक है वो बार-बार कहते हैं कि कांग्रेस नेतृत्व का मिजाज चूंकि एलीट है, इसलिए दलित और पिछड़े वर्ग के किसी भी नेता को मुख्यमंत्री बनाने या कोई भी बड़ा ओहदा देने के बाद भी उसे वो अपनी सर्किल में आने नहीं देते, क्योंकि वो अंग्रेजी नहीं बोलता, क्योंकि उसके पास अभिजन जैसा, अभिजन जैसी कल्चर नहीं होती। तो एक कम्युनिकेशन गैप होता है आला कमान से और इस बैकग्राउंड के नेताओं के बीच में। यह भी एक कारण माना जा रहा है। संजोगवश navjot singh siddhu न केवल बहुत समृद्ध परिवार से आते हैं, बल्कि एक पुराने रईस परिवार से आते हैं। उनके पिता भी बहुत बड़े ओहदेदार थे, कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता थे, सिद्धू स्वयं बड़े क्रिकेटर रहे हैं। इस बारे में हमने बात की कई लोगों से, उसमें ऑल इंडिया अंबेडकर महासभा, उसके जो चेयरमैन हैं अशोक भारती, जाने माने दलित नेता, उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि कांग्रेस आला कमान इस तरह के अपने कदम से अपना ही, अपना ही जो औरा है, अपना ही जो कद है, उसे और छोटा कर रहा है और ये कांग्रेस पार्टी के लिए पंजाब में बेहद नुकसानदेह होगा। कांग्रेस का ये अप्रोच अल्टीमेटली वहां का जो दलित समाज है, वहां के आम लोग भी वो हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। कांग्रेस पार्टी के खिलाफ एक माहौल जाएगा और सरकार जो है अच्छा काम करने की इच्छा रखने के बावजूद भी परफॉर्म नहीं कर पाएगी। यह अंबेडकर महासभा के चेयरमैन अशोक भारती ने कहा।
उन्होंने NewsClick से बात करते तो ये एक दूसरी खबर पर मैं आपके सामने ये टिप्पणी करना चाहता था। एक तीसरी खबर बड़ी दिलचस्प, आपने अजित पवार साहब का तो नाम सुना ही होगा, शरद पवार के वो भतीजे हैं और अजित पवार डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं। 2019 में कुछ घंटे के लिए वो उनके कारण ही, उनके समर्थन से ही देवेंद्र फडणवीस फिर से मुख्यमंत्री पद की शपथ ले लिए थे। राज्यपाल साहब ने उनको अचानक भोर में उनको उनको बिल्कुल अल सुबह उनको शपथ दिला दी। और अजित पवार के बारे में कहा गया कि उनके साथ इतने विधायक हैं कि BJP की सरकार बन जाएगी। उद्धव ठाकरे के क्लेम के बावजूद उन्होंने आनन फानन में शपथ दिला दी। बहरहाल वो सरकार नहीं टिकी, अजित पवार वापस आ गए एनसीपी में। लेकिन 48 घंटे के अंदर अजित पवार पर उस वक्त जितनी केसेस थीं उनमें 48 घंटे के अंदर एंटी करप्शन ब्यूरो ने नवंबर 2019 में उन सारी केसेस को वापस कर लिया। सभी उनके खिलाफ करप्शन की केसेस खत्म कर दी गई। अब अजित पवार, अब उद्धव ठाकरे की अगुवाई में जो सरकार है उसमें डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, यानी वो अपोजिशन का जो गठबंधन है, जो राज्य में सत्ताधारी है, उसके एक बड़े नेता हैं। BJP की परेशानी का सबब यह है कि यह गठबंधन टिका क्यों है इतने दिनों से। तो उसने अजित पवार के खिलाफ वो सारी केसेज रिवाइव कर दी हैं, उनमें से ज्यादातर केसेस, और उन केसेस को न केवल रिवाइव किया गया है बल्कि आईटी को लगा दिया गया है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने हाल में कई शहरों में छापे मारे और कई बेनामी प्रॉपर्टीज जो हैं उन्होंने जब्त की हैं। वो कहते हैं कि ये अजित पवार की प्रॉपर्टी है। अजित पवार कहते हैं या उनके लोग कहते हैं उनके हवाले से कि ये उनकी प्रॉपर्टी नहीं है। इसको लेकर बड़ा रोचक क्रिया और प्रतिक्रिया सामने आ रही है। तो यह है भारतीय जनता पार्टी और मौजूदा हमारी जो सरकार है केंद्र की, उसका भ्रष्टाचार विरोधी अभियान कि कोई अगर आपके साथ है तो उसके पास चाहे जितने मामले हों, सारा खून माफ है, वो ईमानदार हो जाता है। और जैसे ही वो फिर आपका आलोचक बनता है, वो दुनिया का सबसे बेईमान आदमी बन जाता है। तो भाई करप्शन ऐसे तो खत्म नहीं होता।
और बिल्कुल दोस्तों चलते चलते हम एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण खबर के साथ आज की, आज के इस विश्लेषण का समापन करेंगे। बिहार, बिहार में दिवाली जो खुशियों का एक त्यौहार है, समृद्धि का एक त्यौहार है, उसका एक प्रतीक है, प्रकाश का, ज्ञान की तरफ समाज को ले जाने का एक प्रतीक है हमारे त्योहारों में, सामाजिक त्योहारों में। उस मौके पर एक बहुत दुखद घटना, अब तक 40 से अधिक लोगों के मरने की सूचना है। ये सभी लोग जहरीली शराब पीकर मरे हैं। उस राज्य में जहाँ शराबबंदी है, जिस राज्य में शराबबंदी है, एक भी शराब की दुकान नहीं है ऑफिशियली, उस राज्य में जहरीली शराब गली गली मिल रही है और गली गली मिलती शराब लोगों के गले गले जा रही है और गले गले जाकर लोगों की जिंदगी लील रही है। सबसे अधिक लोग गोपालगंज में मरे हैं, इसके बाद बेतिया में मरे हैं, कई जिलों में। इससे फिर एक बार साबित हुआ है कि शराबबंदी एक गलत एजेंडा है, एक गलत सोच है। शराब रोकने के लिए गरीब लोगों तक शराब की पकड़ न हो, वहाँ तक वो न पहुँचे, गरीब लोग जो है शराब न खरीदें, इसके लिए दूसरे अभियान चलाए जा सकते हैं। मसलन शराब की दुकानें कम हो शहर में, कस्बों में कम हो, गाँव में भी कम हो, दूरियाँ उनके बीच में बहुत हों। अब विदेशी शराब तो खरीदने नहीं जाएँगे गरीब लोग। कच्ची शराब, देसी शराब रेगुलेट किया जाए। लेकिन जैसे ही आप शराबबंदी करते हैं, ये बंदी शब्द का मतलब कहीं ना कहीं एक अंडरवर्ल्ड, कहीं ना कहीं एक पैरेलल ढंग से चेन बन जाना कि कैसे इन चीजों की सप्लाई गरीबों तक, आम लोगों तक की जाए। और कहा यह जाता है कि बिहार में समानांतर एक व्यवस्था बन गई है। अब उसमें कौन जहरीली शराब परोस रहा है, कौन अच्छी शराब परोस रहा है, शराब तो कोई अच्छी नहीं होती है, लेकिन कहने का मतलब कि कौन सर्टिफाइड तो है नहीं कुछ। ये सबसे बड़ा संकट है और इसमें बिहार की पुलिस से लेकर बिहार के और, और जो प्रशासनिक महकमे हैं उन पर भी आरोप लगे हैं। तो बहुत दुखद ये प्रसंग है और बिहार में आए दिन ऐसा हो रहा है। मैं समझता हूँ कि बिहार सरकार को सीरियसली इस पर सोचना चाहिए कि क्या इस तरह की शराबबंदी वाकई आम लोगों को, खासकर गरीबों को शराब से दूर करती है या उनको मौत के हवाले करती है। बस इन्हीं शब्दों के साथ आज की चर्चा यहीं तक। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।